Hi friends, welcome to my channel Medihut and आज हम रिव्यू करेंगे Cefrine सिरप के बारे में। क्या इसके यूज़ है, क्या डोज है, क्या साइड इफ़ेक्ट है, सब कुछ जानेंगे आज हम इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड लाइक कर दें। Cefrine सिरप ये टैबलेट और सिरप दोनों की फॉर्म में आता है, पर हम आज बात करने वाले हैं सिरप के बारे में। ये Cefrine इसका ब्रांड नेम है और इसके कंपोनेंट की बात करें तो इसके अंदर Cefdinir पाया जाता है, जो कि ओरल सस्पेंशन यानी मुंह के थ्रू लिया जाता है। बात करें और ये काफ़ी सारे ब्रांड नेम से भी आता है, जैसे कि सेफ्डिन आता है, वो यूनिकेम कंपनी का आता है, Omnicef जो कि जेपीएल कंपनी का आता है। बात करें Cefrine के यूज़ कहाँ कहाँ किए जा सकते हैं, तो Cefrine का इस्तेमाल हम बैक्टीरियल इन्फेक्शन में किया जाता है। इसका इस्तेमाल यूरिन से रिलेटेड कोई इन्फेक्शन हो, स्किन से रिलेटेड कोई इन्फेक्शन हो, या कान से या बोन से या ब्लड से रिलेटेड भी कोई भी इन्फेक्शन हो तो उसमें हम देते हैं, या लंग से रिलेटेड भी कोई इन्फेक्शन हो या वाइजनल इन्फेक्शन हो तो उसमें भी दिया जाता है। ये काफ़ी सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन में काम कर सकता है। ये काफ़ी अच्छा सिरप है। एंड बात करें इसके वर्क मैकेनिज़्म की कि वर्क कैसे करता है, तो Cefdinir जो ये Cefdinir जो इसका साल्ट है, ये जो है बैक्टीरियल बैक्टीरियल सेल के अंदर जाके क्या करता है, उसके अंदर एंट्री करता है एंड उसके अंदर एंट्री करने के बाद ये विभिन्न प्रकार के ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के खिलाफ जो है उनको अवरोधक का कार्य करता है, यानी उन्हें ब्लॉक करता है। और यह कई बीटा लैक्टोज एंजाइम पैदा करने वाले बैक्टीरिया के खिलाफ भी प्रभावी होता है। बात करें इसकी डोजेस के बारे में तो इसकी डोज सेवन मिलीग्राम पर ट्वेंटी फोर आवर्स के हिसाब से आप दे सकते हैं। बच्चे के वेट के अनुसार आप दें, पर पहले आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, उसके बाद ही सिरप की डोज दें। ये केवल वीडियो इन्फॉर्मेशन के लिए है, आप इससे अपना आप कोई भी दवाई ना लें। बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की, तो साइड इफ़ेक्ट इसकी वोमिटिंग हो सकती है, नोज़िया हो सकता है, हल्का सा पेट में दर्द वगैरह भी हो सकता है, या डायरिया यानी दस्त वगैरह भी हो सकते हैं। बच्चे के थोड़ा हेडेक भी हो सकता है। बात करें कितने रुपए की में आ सकता है, तो ये हंड्रेड रुपये हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का आता है एंड तीस एम एल आपको मिलता है। ये ड्राई फॉर्म में होता है, इसके अंदर वाटर दिया होता है, आप दोनों को मिला के सस्पेंशन फॉर्म में करके जब बच्चे को दें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दें। Thank you for watching this video.